नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। मधुमक्खी का शहद जितना मीठा होता है उसका डंक उतना ही घातक होता है, दर्दनाक होता है। आप भी मधुमक्खी को देखकर इधर से उधर भागने लगते होंगे, क्योंकि आपको भी पता है कि काटने के बाद क्या अंजाम होने वाला है, कितना दर्द, कितनी तकलीफ का सामना आप करने वाले हैं। हालांकि मधुमक्खी कोई इतनी बड़ी चीज नहीं होती है कि आपको अगर डंक मार दे तो बस आपकी मौत हो जाएगी, लेकिन फिर भी आप डरते हैं क्योंकि आप उस दर्द से डरते हैं, आप डरते हैं उस बुखार से, आप डरते हैं उस सूजन से। तो चलिए इस वीडियो में कुछ जानकारी ऐसी देख लेते हैं जो मधुमक्खी के डंक को निकालने की या फिर आपको राहत की साफ तौर पर जानकारी देगी। मधुमक्खी अगर डंक मार दे तो उस जगह पर सूजन तो आ ही जाती है, साथ ही तेज दर्द भी शुरू हो जाता है। कई बार तो दर्द और जहर के प्रभाव से बुखार भी आ जाता है। और आपको बता दें कि मधुमक्खी या दूसरे कीट नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि आत्मरक्षा में डंक मारते हैं या काटते हैं। मधुमक्खियों के डंक में जहर होता है जिससे शरीर में संक्रमण भी हो जाता है। नन्ही सी दिखने वाली मधुमक्खी का डंक मार देना व्यक्ति का कितना बुरा हाल कर देता है, यह आपने कभी ना कभी जरूर किसी ना किसी पर देखा ही होगा। हो सकता है आपको भी ऐसा स्थिति का सामना करना पड़ा हो। इंसान दर्द से तड़प उठता है, उसके जहर से फैला संक्रमण काफी तकलीफ देने वाला होता है, जिससे कटी हुई जगह पर सूजन आ जाती है और तेज दर्द भी होने लगता है। अगर कभी आपको मधुमक्खी काट ले तो उसके लिए तुरंत असर करने वाले कुछ घरेलू उपाय आपके लिए लेके आए हैं जो आप आजमा सकते हैं और दर्द और सूजन से राहत पा सकते हैं। डंक निकालने के लिए जब भी मधुमक्खी आपको काटे तो सबसे पहले उस जगह उस डंक को निकालना होता है। यदि डंक अंदर रहा तो उसे संक्रमित साफ तौर पर संक्रमण फैलने का ज्यादा खतरा हो जाता है, जो असहनीय दर्द का कारण बन जाता है। डंक निकालने के बाद उस जगह को साबुन से साफ भी करना है, एंटीसेप्टिक क्रीम लगानी है। बर्फ का भी आप इस्तेमाल साफ तौर पर कर सकते हैं। बर्फ का इस्तेमाल करें। मधुमक्खी के काटने के तुरंत बाद प्रभावित जगह पर आप बर्फ लगा लें। बर्फ ठंडा होने के कारण मधुमक्खी का जहर शरीर में फैलने से रोकता है, साथ ही तेज दर्द में भी राहत मिलती है। आपको बता दें, आप बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बेकिंग सोडा आसानी से आपकी किचन में मिल जाएगा। बेकिंग सोडा में पाए जाने वाले गुण जहर के असर को कम करते हैं, साथ ही दर्द, खुजली और सूजन में राहत देते हैं। इसलिए जब भी मधुमक्खी काटे उस जगह पर बेकिंग सोडा जरूर लगा ले। विनेगर आप इसमें यूज कर सकते हैं। विनेगर अगर आपके घर में है या आप लेकर आए, विनेगर इसका इस्तेमाल जिस जगह पर मधुमक्खी काटे उस जगह पर तुरंत विनेगर लगा ले। विनेगर जहर फैलने से रोकता है।
जहर के असर को कम करता है, साथ ही दर्द, खुजली, सूजन में भी राहत पहुंचाता है। शहद भी आप लगा ले, वो मधुमक्खी जो शहद के लिए जानी जाती है और साफ तौर पर जो दर्द देता है वही दर्द काटने का इलाज भी होता है। शहद आप लगाएं, मधुमक्खी के काटने पर तुरंत शहद लगा लें। शहद में पाए जाने वाले एंटीबैक्टीरियल गुण जहर के असर को कम करने में सहायक होते हैं। इसके अलावा ये संक्रमण फैलने से भी रोकते हैं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। धन्यवाद।